Welcome student, welcome to swami vivekanand institute. This is Ajit Charan. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है बहुत अच्छे होंगे, है ना। तो हम चर्चा कर ही रहे थे और कर, करते ही जा रहे हैं और करते ही रहेंगे, ठीक है। चर्चा हो रही है इतिहास की, इतिहास के उन पन्नों को जो आगे बढ़ रहा है इतिहास में, जहां से धीरे धीरे भविष्य के वर्तमान हमारे वर्तमान तक पहुंचेगा, ठीक है। तो ये थी चर्चा Rajput period की। मैंने Rajput के बारे में बहुत कुछ बताया, बहुत सारे सेक्शन उसको बताया, तीन चार जो Rajput के क्लैन थे उनका डिस्कशन, तीन मेजर क्लैन का मैंने डिस्कशन किया, है ना। राष्ट्रकूट के डायनेस्टी के बारे में बताया, है ना, pratihara dynasty के बारे में बताया और ये पाल डायनेस्टी के बारे में बताया। अब और कुछ क्लैन की चर्चा करते हैं यहाँ पर, उसको लेकर के देख, देखते हैं, है ना। तो पहले एडमिनिस्ट्रेशन की देख लें कि, कि इस इन क्लैन का एडमिनिस्ट्रेशन कैसा था, कैसे शासन करते थे, क्या सिस्टम था इनका, ठीक है। आते हैं मुद्दे पर, है ना। यहाँ पर देखिए Rajput period मैंने हेडिंग कर दे रखा है, हेडिंग देख रखा है Rajput period. अब इस Rajput period में कुछ इंपॉर्टेंट बातें मैं करता हूं, ठीक है। एडमिनिस्ट्रेशन, एक कैसे एडमिनिस्ट्रेशन चलाते थे, क्या सिस्टम था इनका। अभी तक तो हमने उनके डायनेस्टी की बात चर्चा की, यानी उनमें जो चीज़ें थी उनका व्यवस्था कैसा था, कौन राजा कहाँ था, क्या क्या हुई थी घटनाएं, है ना। अब एडमिनिस्ट्रेशन यही सेंट्रल पार्ट होता है किसी भी गवर्नेंस का, एडमिनिस्ट्रेशन। और उस समय एग्रीगेशन यानी एक सेक्शन होता था जिसको एग्रीकल्चर कहते हैं, ठीक है। आजकल तो बहुत बहुत सारी चीज़ें आ गई है, एक्सटर्नल अफेयर्स, फॉरेन अफेयर्स, बहुत मुद्दा आज एडवांस हो गया ज़माना, लेकिन उस समय इतना एडवांसमेंट नहीं था, फिर भी कुछ कुछ चीज़ें थी जो जानना जरूरी है। जैसे एडमिनिस्ट्रेशन एक जानना जरूरी है क्योंकि इससे पूरा सत्ता कंट्रोल होता है, है ना। तो अब हम चार चर्चा करते हैं उन Rajput period में एडमिनिस्ट्रेशन कैसे होता था। तो किंग जो होता था, यहाँ पर किंग, किंग की बात मैं करता हूँ, किंग सेंट्रल पावर में होता था, किंग के पास ही सारा पावर होता था। जैसे आप पहले सुन चुके हैं कि मगध टाइम में सारा पावर गुप्त पीरियड में, गुप्ता पीरियड में क्या था, पूरा पावर केंद्र के पास था, पूरा गवर्नमेंट के पास होती थी, किंग के पास होती थी, ठीक है। ऐसे ही किंग पावरफुल होता था। तीनों डायनेस्टी की यही गाथा थी, चाहे हम बात कर लें पाल की, चाहे प्रतिहार की, चाहे राष्ट्रकूट की। समझ में आ रही बात? तो अब आगे चलते हैं। इसमें हेड एडमिनिस्ट्रेशन होता था, सारा एडमिनिस्ट्रेशन इसके commander in chief of army होता था, आर्मी भी इन्हीं से कंट्रोल होता था, पूरी आर्मी इन्हीं से चलती थी, सारा डिसीजन किंग का होता था, ठीक है। अब ये कैसे चलाते थे, तो ये क्या करते थे ना, बहुत सारे इनके क्या था, फ्यूडेटरीज थे। यहाँ टर्म देख लीजिए, फ्यूडेटरीज। फ्यूडेटरीज का मतलब होता है, मैंने पहले ही बताया है, चर्चा किया है, ये वो फ्यूडेटरीज होते हैं जिनको हम हिंदी में कहते हैं सामंत। सामंत का मतलब होता है एक अच्छा रिच फैमिली जो कभी राजा राजवाड़े टाइप का जिंदगी जी रहा हो, है, तो उसको कहते हैं फ्यूडेटरीज। तो अब राजा तो किंग तो होता ही था, ये तो डायनेस्टी थी बड़ी बड़ी, इसमें तो मतलब कि बरसों से राज किए हुआ था, तो उसके आसपास छोटे छोटे एरिया बहुत सारा है, इनका बहुत बड़ा फैलाव होता था ना, कई हजार किलोमीटर में होता था। तो इनके भीतर क्या होता था, बहुत छोटे छोटे सामंत होते थे जिनको फ्यूडेटरीज कहते हैं।
वो सब फेडेटरीज क्या होता था, एक तरह का छोटा राजा कह लें तो वैसा होता था, ठीक है। तो छोटा राजा इनके साथ होता था। जो छोटे राजा क्या करते थे, सिजिनिटी, सिजिनिटी मतलब इनके अधीन होते थे, यानी सिजिनिटी मतलब अधीनता होता है, अधीनता स्वीकार करते थे, ठीक है। Headed the judicial, judicial centre and political, ये सारा कुछ हेड करते थे, चाहे जुडिशियल का मामला हो चाहे पॉलिटिकल मामला हो, सब मामला कहाँ जाता था, घूम फिर करके किंग के पास जाता था। समझ में आ रही बात, ठीक है। तो ये सारा चीज इस चलता था इस तरह से। तो क्या क्या था, तो कल्चरल अफेयर्स वगैरह सारा कुछ कह लें तो कुछ भी अगर राजा कह रहा है तो राजा के आदेश से ही हो रहा है, ठीक है। It was the open, it was open for all the female for the festival, है ना। जब महिलाओं को भी ऐसा मौका दिया जाता था जब पब्लिक में आकर के कुछ वो कल्चरल एक्टिविटीज में भाग ले, ये rajput period में होता था ऐसा, है ना। महिलाओं को कुछ फिर ऐसे कल्चरल प्रोग्राम होते थे, कुछ ऐसा समय होता था जहाँ पर कि उनको ये अवसर दिया जाता था, ठीक है। तो ये एडमिनिस्ट्रेशन का सिस्टम था उनका, ठीक है, है ना। अब बात करें, it was open for the federal system and occasion, occasion पर होता था कभी कभी, है ना। तो किंग जितने भी किंग के तीनों हम राज, राजाओं की बात करें, तीनों राजवंश की बात करें, डायनेस्टी की बात करें, मैं किसकी, तो राष्ट्रकूट की, राष्ट्रकूट की बात कर रहा हूँ और प्रतिहार की बात कर रहा हूँ और पाल, तीनों डायनेस्टी की मैं बात कर रहा हूँ, तीनों में ये सिस्टम था, ठीक है। अब बात करते हैं आगे, हम कुछ चर्चा करते हैं कि ऐसे ही मैं महिलाओं के बारे में थोड़ा चर्चा कर दूं। चंद्रवल्लवी एक प्रिंसेस थी, चंद्रवल्लवी, है ना। ये चंद्रवल्लवी के मैंने चर्चा किया है कि ये चंद्रवल्लवी किसमें थे, तो राष्ट्रकूट में थी, राष्ट्रकूट की प्रिंसेस थी। होता क्या था, मैं थोड़ा और एलेबरेट करता हूँ इन चीज़ों को। होता यह था कि जैसे कि राजा तो राजा होता था, राजा सारा करता था, राजपाट करता था और पूरा सेंटर में पावर उसी के पास होता था। अब क्या होता था, राजा के बेटे भी हो जाते थे। जब राजा धीरे धीरे बूढ़ा हो जाता था या इनेबल हो जाता था, तो ऐसे में क्या होता था, ऐसे में ये होता था कि राजा के बाद दूसरा उसका बड़ा पुत्र, ज़्यादातर परंपरा क्या था कि सबसे बड़ा बेटा जो होगा वो राजा बनेगा, ऐसी परंपरा थी, ठीक है। तीनों डायनेस्टी की यही परंपरा थी, है ना। तो उसके बाद होता था कि अगर बड़ा बेटा है और चार बेटा और है तो वो क्या करेगा, तो उसको एडमिनिस्ट्रेशन दे दिया जाता था, गवर्नेंस वगैरह का, है ना। तो और बेटी हो गई तो क्या करेगा, तो बेटियों को भी एडमिनिस्ट्रेशन दे दिया जाता था, ठीक है। तो इस तरह से पूरा राज परिवार क्या करता था, एक सिस्टम में चल रहा होता था, ठीक है। अब हम बात करते हैं चंद्रवल्लवी की बात। तो राष्ट्रकूट में ऐसे ही एक चंद्रवल्लवी की चर्चा आती है, प्रिंसेस चंद्रवल्लवी की, है ना। डॉटर ऑफ अमोघ वर्षा, अमोघ वर्षा की बेटी थी, है ना, है ना, ये डॉटर ऑफ, है ना। इनको रायचूर दाओब में इनको एडमिनिस्ट्रेशन दिया गया था। रायचूर दाऊद की दा, दोआब, दोआब, दाओब नहीं दोआब, दोआब क्या होता है, जहां से नदी, नदी एक चलती है एक रास्ते से, है ना। नदी कहाँ से चलती है, तो बेसिन से चलती है। बेसिन से नदी जब जात, आगे चलती है तो क्या करती है, कहीं कहीं वो धारा दो दिशाओं में बढ़ जाता है, तो यहाँ से दो नदियां शुरू हो जाती है ऐसे। तो ये वाला पॉइंट जहां से बढ़ता है उसको दोआब कहा जाता है। तो ये दोआब का मतलब समझ रहे हैं, जहां पर नदी बढ़ती है। तो रायचूर भी ऐसा ही उस जगह पर दोआब था जहां पर कि सामंती परिवार जो राजा के परिवार थे उन्हीं की बेटी थी, उन्हीं परिवार की बेटी थी चंद्रवल्लभी, है ना। तो चंद्रवल्लभी को ये एडमिनिस्ट्रेशन दिया गया था। समझ में आ रही बात? तो इस तरह से पूरा सिस्टम हो चलता था, ठीक है। ओके, अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं और एडमिनिस्ट्रेशन की चर्चा कर लेते हैं, ठीक है। मिनिस्टर्स और राजा कैसे चलता था, तो अपने इर्द गिर्द मिनिस्टर्स रखता था। मिनिस्टर्स यानी मिनिस्टर मंत्री होते थे, राजा के मंत्री होते थे। मंत्री क्या होते थे, तो अलग अलग अफेयर्स के मंत्री होते थे। कोई कानून का मंत्री होता था, कोई कृषि का मंत्रालय देखता था, ऐसे अलग अलग अफेयर्स के मंत्री होते थे। और मंत्री क्या करते थे, वो सजेशन देते थे किसको, राजा को, है ना, एडवाइजर होते थे, ठीक है। तो असिस्टेंट होते थे, हेल्प भी करते थे उनको, जो राजा ने आदेश दिया उस पर वर्कआउट होगा। तो इस तरह से मिनिस्टर्स क्या होता था, एडमिनिस्ट्रेशन का में भाग लेते थे, यानी एडमिनिस्ट्रेशन में सहयोग करते थे राजा को। ऑल्सो हेरिडेटरी, ये मिनिस्टर भी होते थे ना, जैसे राजा का हेरिडेटरी होता था कि राजा का बेटा राजा होगा, है ना, राजा का बेटा राजा होगा, ये हेरिडेटरी था, है ना, राजा का बेटा राजा होगा, तो वैसे ही मिनिस्टर्स का बेटा मिनिस्टर बनेगा, ठीक है। एक दो कारण भी हो सकता है इसका, वैलिड वैलिड कारण ये हो सकता है कि अगर हम देखें तो मिनिस्टर का बेटा मिनिस्टर इसलिए बनेगा क्योंकि मिनिस्टर का बेटा अपने परिवार में अपने पिता को देखा है कि कैसे मिनिस्ट्रीशिप चलाई जाती है, क्योंकि उस समय इतना मास कम्युनिकेशन नहीं था। तो उस समय होता क्या था कि बहुत सारे लोगों को सिस्टम ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन नहीं मालूम था, तो ये वजह से भी होती थी। दूसरा, एक राजतंत्र था ही, एक व्यक्ति का मोनोपोली चलता था, इस वजह से होता था। तो कई जगह पर आप देखेंगे कि पढ़े लिखे जो समझदार फैमिली थे वो भी इसको कैरी ओवर करते थे, और कई जगह देखेंगे नहीं पढ़े पढ़े लिखे जो समझदार फैमिली थे वो जिनमें स्किल होता था उनको वैलिड करता था। जैसे मैं बात कर लूँ राजा भरत की, तो राजा भरत जब पूरे ये कुरुक्षेत्र का निर्माण किए थे तो वो तो बहुत प्रतापी राजा थे, बहुत बड़ा साम्राज्य बना दिया था। और उसके बाद क्या किया था उन्होंने, उन्होंने क्या किया था कि अपने बेटों को, नालायक बेटों को वो उत्तराधिकारी नहीं बनाए थे, है ना। तो कोई अच्छा राजा होता था जो ऐसा भी काम करता था। उन्होंने क्या किया, शांतनु को इलेक्ट करके लाया, जनता में से चुन करके, और उनको बनाया, है ना। तो कई जगह हम बात करें, किसी मानसिकता से ग्रसित होकर के इसको नहीं पढ़िए, इसको इसलिए पढ़िए क्योंकि ये ज्ञान लेना है, ठीक है। तो मैं इसलिए बात करता हूँ दोनों चीज, प्रोस और कॉन्स। राजा तो कहीं कई जगह राजा जब ऑटोक्रेसी हो जाएगा, एक डिसीजन लेगा तो गलत डिसीजन होगा, ये भी तय है, है ना। कई जगह गलत भी डिसीजन होते थे और कई जगह सही भी डिसीजन होते थे। तो दो तीन कारणों से कोई अगर सिचुएशन वर्तमान में बनती है ना, तो उसका कई कारण होता है। तो कई कारणों को देख करके चलती है और समझिए इन चीजों को, ठीक है। आगे एडमिनिस्ट्रेशन कैसे होता था, तो एडमिनिस्ट्रेशन हेरिडिटरी होता था, मतलब कि मंत्री का बेटा होगा तो मंत्री बनेगा, है ना। तो इस तरह से, ठीक है। नंबर ऑफ डिपार्टमेंट कितना था उस समय, यानी rajput period में, ये पर, कुछ, कुछ पता पता नहीं चलता ज्यादा, ठीक है। क्यों नहीं पता चलता है, नॉट नोन, है ना, कितने डिपार्टमेंट वहां थे। अब डिपार्टमेंट की बात कर ली तो कौन कौन से डिपार्टमेंट हो सकते थे। येट द इंस्क्रिप्शन स्पीक्स, और जो कुछ जो छपाई की हुई चीजें हैं उनसे पता चलता है क्या कि द डिपार्टमेंट ऑफ फॉरेन अफेयर्स यानी विदेश मंत्रालय एक होता था उस समय, यानी Rajput period में विदेश से रिश्ता होता था, विदेश में तो फॉरेन रिलेशन होता था, तो उसमें फॉरेन अफेयर्स के मामले होते थे, है ना। तो ये डिपार्टमेंट उसका पूरा होता था, फॉरेन अफेयर डिपार्टमेंट। जैसे आज कैसे फॉरेन में सिर्फ डेलीगेट्स आते हैं, उसका एम्बेसी होता है, वैसे ही Rajput period में ऐसा कुछ था, ठीक है, समझ में आ रही बात ना। नेक्स्ट रेवेन्यू, रेवेन्यू की बात कर लें तो रेवेन्यू का भी एक डिपार्टमेंट था। रेवेन्यू का मतलब मनी, पैसा, है ना। पैसा बहुत जरूरी होता है किसी भी सिस्टम को चलाने के लिए, तो उस समय भी पैसे की जरूरत पड़ेगी। राजा है तो राजा का काम भी तो है प्रजा का ख्याल रखना। सारे प्रजा तो कैपेबल नहीं है ना, सारे प्रजा के पास कैपेसिटी नहीं है कि वो काम कर सकता है। कुछ पैसा प्रजा, प्रजा जो होगी वो डिपेंडेंट भी होगी, तो अब वो इंडिपेंडेंट भी होगी, और राजा का काम भी है कि प्रगति करना, है ना। सिस्टम तो जब भी रहा है, किसी ने भी सिस्टम को हाथ में लिया है तो कुछ ना कुछ तो डेवलपमेंट का काम करना ही चले पड़ेगा, बिना डेवलपमेंट का तो चलेगा नहीं। चाहे हम बात कर लें अपने गुलामी के दौर में अंग्रेजों की, तो वो भी तो डेवलपमेंट की काम कर ही रहा था। तो सिस्टम को चलाने के लिए कुछ ना कुछ तो बढ़ाना पड़ेगा। कितने से भ्रष्ट से भ्रष्ट देश को देख लें, आज देख लें वो दक्षिण साउथ कोरिया की, नॉर्थ कोरिया की, तो नॉर्थ कोरिया में भी काम होता है, ऐसा नहीं कि नहीं काम होता है ना, डेवलपमेंट तो होता ही है। अब विचारधारा जो भी हो, है ना। नेक्स्ट, तो डेवलपमेंट के लिए क्या करता था, रेवेन्यू एक बहुत बड़ा जो जरिया था, तो रेवेन्यू से काम करता था। रेवेन्यू का पूरा डिपार्टमेंट होता था, पूरा विभाग होता था, समझे, और एक पूरा चीज चलता था। फिर आर्म्ड फोर्सेज, यानी आर्म्ड फोर्सेज कौन, जो तलवार और भाला लेकर के लड़े उसको आर्म फोर्सेज कहते थे। तो आर्म फोर्सेज का पूरा जो लड़ने वाला होता था उसका एक डिपार्टमेंट होता। जुडिशियल अफेयर्स, जजमेंट भी तो होना चाहिए ना। मान लिया किसी ने चोरी कर ली किसी की, तो उसका जजमेंट कैसे होगा, तो उसका जुडिशियल अफेयर का एक डिपार्टमेंट होता था जहां पर मंत्री सुनते थे, है ना, जुडिशियल की किसने किसकी चोरी की, क्यों की, उसको सजा क्या दिया जाए, वगैरह वगैरह वगैरह, ठीक है, समझ में आ रही बात। तो इस तरह से रिलीजियस अफेयर्स, रिलीजियस अंदर धर्म से रिलेटेड, हाँ भाई धर्म भी तो जरूरी है, धर्म तो सदा से रहा, सदियों से रहा, तो धर्म भी तो जरूरी है। पूजा पाठ करेगा तभी तो सिस्टम से रहेगा। अगर एक दिन आप संस्कारों को छोड़ दें तो सिस्टम भूल जाएंगे, तो संस्कारों को तो कैरी ओवर करना ही है, नहीं करेंगे तो फिर तो पशुवत हो जाएंगे हम। बहुत बड़ी चीज़ है हमारी संस्कृति संस्कार, तो इसका भी शुरू से सब ने इसको कैरी ओवर किया है, आगे बढ़ाया है, ठीक है, समझ में आ रही बात। तो रिलीजियस अफेयर्स जो होते थे, मंदिर वगैरह कहाँ बनाना है, क्या करना है, देखते राजा बहुत बड़े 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 मंदिर बनाते थे, अच्छे अच्छे मंदिर बनाते थे। क्यों? क्योंकि ये सिस्टम ऑफ लिविंग है, है ना, ये हमें बताता है कि कैसे रहना इंसान को। हम पशु नहीं है, है ना, हम इंसान हैं, तो इंसान को कैसे रहना है, तो ये सारे इंस्टीट्यूशन बताते हैं, रिलीजियस इंस्टीट्यूशन हमें बताते हैं कि इंसान कैसे रहना चाहिए, है ना। तो ये सारी चीज़ों के लिए ये सब पर डिपार्टमेंट बना हुआ था, ठीक है, आगे एक्सेट्रा, ठीक है। प्राइम मिनिस्टर्स, है ना, प्राइम मिनिस्टर्स क्या करता, वो असिस्ट असिस्टेंट होता था। प्राइम मिनिस्टर का काम क्या होता था, इन सारे मामलों पर राजा को सलाह देना, मशविरा देना कि कहाँ पर क्या मंदिर बनाया जाए, किन राजा के साथ क्या रिलेशन में रखा जाए, है ना, कितने रेवेन्यू आए हैं, वगैरह वगैरह वगैरह, सब बात करते थे राजा से। तो राजा को क्या करते थे, हुज असिस्टेंस होता था। और इस मिनिस्टर के भी असिस्टेंट्स होते थे। कौन होते थे? तो वेरियस प्रॉब्लम, ये पहले तो राजा से पहले बहुत सारे डिस्कशन करते थे, स्टेट का क्या क्या प्रॉब्लम है वो मिनिस्टर डिस्कस करते थे, ठीक है। All the minister except the purohit, पुरोहित को छोड़कर, एक पुरोहित भी होता था, क्या मिनिस्टर ही होता था। पुरोहित भी मैंने चर्चा किया था, पुरोहित शब्द, पुरोहित शब्द अभी भी हमारे गांव में इस्तेमाल होता है। पुरोहित शब्द, जजमान और पुरोहित सुन लीजिए, ठीक है। जजमान और पुरोहित शब्द आज भी हमारे गांव में इस्तेमाल होता है। जजमान, एक पंडित जी जब पूजा कराने जाते हैं किन्हीं के घर में, तो जिनके यहाँ पूजा कराने जाते हैं ना, उनको क्या कहते हैं? जजमान कहते हैं, है ना। जजमान मतलब, जजमान मतलब जिनके यहाँ हमने पंडित जी पूजा कराने गए, और पंडित जी को जो दक्षिणा दे रहे हैं, पूजा करवा रहे हैं, वो क्या कहते थे पंडित जी को? पुरोहित कहते थे, यानी पंडित जी को पुरोहित कहते थे। तो पुरोहित शब्द अभी भी यूज होता है। तो पुरोहित वेंट, है ना, on, on the war except expedition. पुरोहित को नहीं भेजा जाता था लड़ाई पर, जब एक्सपेडिशन होता था, कहीं पर झगड़े होते थे, वार छिड़ता था, तो पुरोहित नहीं जाते थे, बाकी सारे मिनिस्टर सब तलवार लेकर के निकल जाते थे, ठीक है। ऑल थ्री, है ना, ये सारे तीनों डायनेस्टी में यही परंपरा थी, ये संस्कृति थी हिंदुइज्म का, भारत की संस्कृति थी, ठीक है। आगे की बात करते हैं। वेल ऑर्गेनाइज्ड आर्टिलरी, ये तीनों में क्या था? आर्टिलरी। आर्टिलरी मतलब होता है अस्त्र शस्त्र को हम आर्टिलरी कहते हैं, तलवार, बंदूक, गोली, ये सब आर्टिलरी में आता है। जिससे सैनिक लड़ता है उसको हम आर्टिलरी, जिन शस्त्रों से सैनिक लड़ता है उसको हम आर्टिलरी कहते हैं। इन्फेंट्री क्या होता है? इन्फेंट्री जो पैदल चल के लड़ता है, ठीक है, पैदल पैदल चलता है लड़ता है, उसको क्या कहते हैं? इन्फेंट्री कहते हैं। तो इन्फेंट्री, ठीक है, और कैबिलरी, ये तीनों में बढ़िया था, है ना। कैबिलरी किसका? प्रतिहार का कैबिलरी बहुत अच्छा था। कैबिलरी जो घोड़े पर चढ़कर जो सैनिक लड़ते हैं उसको कैबिलरी कहते हैं, ठीक है। तो इस तरह से इन्फेंट्री, कैबिलरी, इन्फेंट्री पैदल चल करके आ, मतलब भाले तलवार लेकर के जो सामने सामने भिड़ गया जमीन पर, उसको इन्फेंट्री कहते हैं। जो आर्टिलरी, जो भाले तलवार जो होते थे उसको आर्टिलरी कहते थे उन अस्त्र शस्त्र को। और कैबिलरी क्या होता था? तो कैबिलरी वो होता था जिस जो घोड़े पर सैनिक लड़ता था उस सैनिक का नाम था कैबिलरी, ठीक है। आगे की बात करें, ऑल्सो एलिफेंट फोर्सेज, कुछ लोग सैनिक क्या लड़ते थे? हाथी पर चढ़ के लड़ते थे। घोड़े और हाथी पर लड़ने लड़ने वालों की, की फायदा क्या होता था? हाथी बहुत ऊंचा होता है, तो वहां पर कॉमन जो पैदल सैनिक है ना, वो वहां तक पहुंच नहीं पाएगा। ऊपर जो बैठा हुआ हाथी पर है, जो मतलब ये लड़ने वाला सैनिक, उसको नहीं टच कर पाएगा, तो ऊपर से वो भाले वगैरह से बहुत आराम से अटैक कर सकता है। दूसरा, अगर कहीं गीला कीचड़ कीचड़ वाला रास्ता मिल जाए तो वहां पर हाथी आराम से मस्ती से चल देता है, लेकिन घोड़े स्लिप करके गिर जाते हैं। तो ये सब फायदा मिलता था। हाथी का होना बहुत बड़ा, युद्ध में जिसके पास हाथी होता था ना, वो हाथी का जीत का ज़्यादा दावा हो जाता था कि वो जीत जाएगा, क्योंकि उसको तो टच ही नहीं कर पाएगा, इतना ऊंचा है, तब तक तो ऊपर से घोप देगा पूरा बढ़िया से, अच्छी तरह से, समझ में आ रहा है? तो इस तरह से वो लड़ते थे, ठीक है। आगे नेक्स्ट, The Pala had the maximum number of elephant. Pal, Pal के पास मैंने पहले ही बताया है कि एलिफेंट कहते हैं ना, पचास हजार, फिफ्टी थाउजेंड एलिफेंट्स वॉरियर और बहुत सारे सैनिक लेकर के निकलते थे पाल वाले। तो पाल वाले के पास बहुत बड़ा ये था, है ना, ठीक है, है ना। Feudatories who accepted suzerainty directly administrated by the king. अब एक किंग के द्वारा सारे फ्यूडेटरी, फ्यूडेटरी मतलब छोटे छोटे राजा, सीधा उनका एडमिनिस्ट्रेशन कौन देखता था, तो सेंट्रल में जो एक तीनों डायनेस्टी था, है ना, राजकूट, राष्ट्रकूट वाले, पाल वाले और प्रतिहार वाले, समझ में आ रहा बात। तो ये डायरेक्टली एडमिनिस्ट्रेटेड होता था। And also far flung areas, और दूर दराज एरिया में क्या होता था, तब तो वो डायरेक्टली एडमिनिस्ट्रेटेड नहीं होता, तो वहां पर बेसाल्स, वहां पर कौन जाते थे, तो बेसाल्स, है ना, है ना, वेसाल्स करते थे। फार फ्लंग एरिया ना, दूर दराज का एरिया है ना, फार फ्लंग एरिया में कौन होता था, तो वेसाल्स, उसको क्या कहते थे, वेसाल्स। वेसाल्स भी क्या होता था, एक तरह का सीजनिटी वो एक्सेप्ट किया हुआ क्या होता था, छोटा राजा होता था वेसाल्स, जिसको कि फॉर द, हाँ देखो यहाँ पर लिखा हुआ और द फेडिटरीज, और यही होते थे, है ना। और वेसाल्स क्या करते थे, दूर दराज एरिया में वो एडमिनिस्ट्रेशन देखता था, उसका भी काम यही होता था कि पूरे एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम को चलाना, है ना। कई बार होता था कि राज्य बहुत लंबा है, अब बात कर लें राष्ट्रकूट की, तो राष्ट्रकूट शुरू होता है मध्य प्रदेश से और खत्म होता है जाके केरला के लास्ट तक। तो केरला से राज चलेगा कोई घोड़ा हाथी पर तो कितना दिन में पहुंचेगा, है ना। तो ऐसे घूमते ही रह जाएगा राजा। तो वो क्या करते थे, बेशाल्स कहीं कहीं भेज देते थे, यानी अपने प्रतिनिधित्व, यानी नॉमिनी जिसको कहते हैं, हम राजा नहीं है, ये जाएगा वो मामला देखेगा, तो जो जाता था ना उसको बेसाल्स बोलते थे, ठीक है, समझे। Okay, the, the matter, the matter of internal but they were required to pay. हाँ, अब क्या होता था, ये वेसाल्स जो जाते थे वो उनको क्या करना पड़ता था, तो उसको अपना मैटर तो देखना ही पड़ता था, क्योंकि वेसाल्स भी एक तरह का किंग था, अपना मैटर देखता था। दूसरा क्या होता था, उसको पेमेंट करना पड़ता था, वेसाल्स को किंग को पेमेंट करना पड़ता था ना, क्योंकि उसको दिया जाता था काम कि आप जा करके टैक्स वगैरह वसूलिए, आप ये सब काम कीजिए, पे, है ना। एक रेगुलर फिक्स कई कई जगह पर था, ट्रिब्यूट फिक्स था, ट्रिब्यूट फिक्स था कि इतना आपको देना है, अपने इस एरिया में जाओ शासन करो और यहाँ से इतना हमें संपत्ति, इतनी ऐसी ऐसी, इतने आर्म फोर्सेज हमें सप्लाई करो, ठीक है। तो उसको कहते थे ट्रिब्यूटरीज, है ना। तो ट्रिब्यूट जो होता है ना, ट्रिब्यूट, ट्रिब्यूट देना पड़ता था। किसको देना पड़ता था ट्रिब्यूट, तो वैशाल को देना पड़ता था। वैशाल को किसको देना पड़ता था, तो वैशाल को सेंट्रल किंग को देना पड़ता था, जो राजा डायनेस्टी का जो राजा था उसको देना पड़ता था। तो इस तरह से व्यवस्था चल रही थी। एंड सप्लाई ऑफ वॉरियर, और वेसाल्स क्या करते थे, लड़ाई के लिए एक किंग को वॉरियर यानी लड़ा, लड़ने वाले सैनिक भेजते थे, ठीक है। तो इस तरह से व्यवस्था थी। आगे की बात करते हैं, सेंट्रल किंग को भेजता था सारी चीजें। The vassals try to be independent. ऐसे में होता क्या था कि जो वेसाल्स जाते थे, काम करते थे राजा के लिए, तो उनको लगता था कि हम राजा के लिए क्यों काम करें। वो क्या करता था कि हम क्यों नहीं इंडिपेंडेंट राजा की तरह रहें, हम क्यों नहीं सारी चीज सिस्टम को हम जब हम ही सारा कंट्रोल कर रहे हैं, मैं ही कर रहा हूँ तो मैं करूँगा, ठीक है। तो ऐसे में क्या होता था कि वो अपने के अपने को सुपर बनाने के लिए क्या करता था, कभी कभी वो जो सेंट्रल किंग था उससे लड़ता था, है ना, तो उससे वार होता था, वार होता था, ठीक है, है ना, control of the war between. और ऐसे कुछ एग्जाम्पल हैं विशाल चीफ से, है ना, वो लड़ते थे अपने, जैसे परमार पर, प्रतिहार, प्रतिहार किंग में एक लड़ा था, एक लड़ाई की बात किया था, उसके जो ये थे सिजुनिटी वाले थे, यानी वेसाल्स थे, उनके बीच में लड़ाई हुई थी, है ना, वेसाल्स के लिए लड़ाई हुई थी। आप वो लड़ाई का लिख लिए, परमार के साथ हुआ था। परमार वाले क्या थे, तो फेडिटरीज थे। परमार वाले क्या थे, तो फेडिटरीज थे। और उन्होंने किसके साथ लड़ा था, तो परमार वाले लड़े थे मालवा, मालवा में, मालवा को, है ना, मालवा को अलग कर लिया था, है ना। और ये, ये कौन थे, परमार। और चंदेल, चंदेल भी बुंदेलखंड में, दो, दो फेडिटरीज था, जो कि एक चंदेल वाले लड़े थे अपने राजा से बुंदेलखंड में, और एक परमार वाले लड़े थे, ठीक है। तो इस तरह से एक विद्रोह हो जाता था, लड़ जाते थे, अपने राजा से ही लड़ जाते थे, ठीक है, इस तरह की लड़ाई होती थी। तो इस तरह से, है ना, बुंदेलखंड में। और इसी तरह से दो आया था, परमार की डायनेस्टी आ गई थी, और बुंदेलखंड में दूसरे राजा उभरे थे सामने। Rajput chiefs fought against the vassals chief, और राष्ट्रकूट वाला वेसाल्स चीफ से लड़ा था बेगी में, बेगी, बेंगी, जो हम चालुक्य वंश की बेंगी की चर्चा करते हैं ना, तो बेंगी में भी ऐसे लड़ाई लड़ाई हुई थी। तो इस तरह से हम समझ में आ रहा है कि कैसे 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 व्यवस्था चलती थी, क्या क्या होता था राजतंत्र में, एडमिनिस्ट्रेशन कितना कैसे चलता था, ये सारी बातें समझ में आई, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं राजपूत पीरियड की, अगली इंफॉर्मेशन कुछ देते हैं आपको। For the above it can be said that administration of the Pala and Pratihara and Rajput kingdom was divided into two. अब हम बात कर सकते हैं कि क्या था ये पूरा पाल प्रतिहार का क्या था, एडमिनिस्ट्रेशन था, डिवीजन हो गया था। कैसे डिवीजन हो गया था, तो दो हिस्से में डिवीजन हो गया था। एक डिवीजन क्या था, तो एक डिवीजन वो था जिसमें किंग डायरेक्टली चीजों को हैंडल करता था। जैसे कि बात कर लें तो किंग क्या करता था, सीधा कांटेक्ट किससे करता था, तो वेसाल से करता था, मिनिस्टर से करता था, मिनिस्टर से काउंसिल जो होते थे उससे बात करता था। तो इन सब से क्या करता था, सीधा सीधा कॉन्टैक्ट करके पूछता था। और राजा गाँव गाँव तो जा नहीं सकता था ना, तो जो गाँव में या डिस्ट्रिक्ट लेवल पर जो एडमिनिस्ट्रेशन था उससे क्या करता था, राजा की दूरी रहती थी, उससे कांटेक्ट कौन करता था, तो ये वेसाल्स वगैरह वाले। उसके नीचे भी कई ग्रुप्स होते थे। मैंने पहले ही बताया कि राजतंत्र क्या होता था, कि राजतंत्र भी जैसे आज डेमोक्रेसी में हम सिस्टम ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन देखते हैं तो वैसे ही राजतंत्र में भी सिस्टम ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन था। फर्क यह है कि आज डेमोक्रेसी है, उस समय डेमोक्रेसी नहीं, मोनोक्रेसी, वे ऑफ मोनोक्रेसी था, है ना, वे ऑफ मोनोक्रेसी था, मतलब एक के हाथ में सारा पावर था। आज है कि जनता के हाथ में सब पावर है, लेकिन सिस्टम ऑफ लिविंग वैसा ही था। क्या होता था कि एक राजा होता था, राजा क्या करता था, अपने मंत्री रखते थे, मंत्री एडवाइज करता था। आज भी कैबिनेट में मिनिस्टर होते हैं, प्रधानमंत्री होता है, कैबिनेट में मिनिस्टर होते हैं, एडवाइजर होते हैं, सलाहकार होते हैं, अलग अलग डिपार्टमेंट होता है, वैसे ही सेम वैसा ही था, ठीक है। फर्क ये था कि वो सारे राजा के आदेश से चलता था। आज है कि जो जनता कह दे, है ना, वो होगी, ऐसे राजा के आदेश से नहीं चलेगा। अगर राजा मनमानी करेगा तो पाँच साल के बाद इलेक्शन है, वो गिर जाएगा राजा, दूसरा राजा बन जाएगा कोई भी, है ना। तो ये चीज़ वहाँ था कि सारा कुछ राजा डिसीजन करता था। तो अब मैं आगे की बात करता हूँ। तो पाल पर रहते हैं, है ना, kingdom divided into two part. अब इस पूरा मैंने बता रहा हूँ कैसे सिस्टम चल रहा था। तो एक पार्ट हो गया वो कि राजा के करीब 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 जो लोग हैं, जिसको कहेंगे मंत्री परिषद। मंत्री परिषद उस समय भी यूज होता था, जितने मंत्री होते हैं वो, और क्या वेसाल से जो थे वो वो सीधा कांटेक्ट करते थे राजा, राजा सीधा उससे बात करता था, ठीक है। तो राष्ट्रकूटा है ना, किंगडम है ना, तो कहता था administration administrative by him and these assistant to the council of minister. Minister का मैंने बताया काउंसिल ऑफ मिनिस्टर क्या करता था, एडमिनिस्ट्रेशन में पार्ट लेता था। एंड फार फ्लंग एरिया में क्या करता था, एडमिनिस्ट्रेशन वेसाल्स को दिया जाता था, वेसाल्स फार फ्लंग एरिया में करता था, है ना। Pattern of administration was similar to that of during period, है ना, सिमिलर टू गुप्ता पीरियड। जैसे गुप्ता पीरियड में राजा मुख्य होता था, वैसे ही इस, इस समय भी राष्ट्रकूट यानी प्रतिहार यानी राजपूत डायनेस्टी में भी ऐसा ही चल रहा था, ठीक है। समझ में आ रही बात? ओके, आगे बढ़ते हैं। अब आगे चर्चा करते हैं कुछ, ठीक है। अब आगे चर्चा करते हैं कि क्या करते हैं। तो ये एडमिनिस्ट्रेशन का रीजन बना हुआ था, कुछ एरिया डिवाइडेड था। एडमिनिस्ट्रेशन कैसे चलता था, तो अब रीजन, एरिया, रीजन मतलब होता है एरिया, एरिया डिवाइडेड था, है ना। अभी तो मैंने बताया कि पर्सन डिवाइडेड था, अब मैं बता रहा हूं एरिया डिवाइडेड था। एरिया कैसे डिवाइडेड था, रीजन, एडमिनिस्ट्रेशन कैसे डिवाइडेड था, तो रीजन में डिवाइडेड था। एडमिनिस्ट्रेशन कैसे चलता था, रीजन। तो आप एक रीजन का नोट करिए यहां पर, है ना, भुक्ति। भुक्ति क्या होता था, भुक्ति टर्म यूज होता था रा, राष्ट्रकूट टाइम के, ये टर्म ध्यान रखिएगा, भुक्ति, भुक्ति टर्म जो यूज होता था राष्ट्रकूट वंश के टाइम में। आज उसी शब्द को क्या कहते हैं, प्रोविंसेज कहते हैं। प्रोविंसेज, प्रोविंसेज भुक्ति नहीं था, भुक्ति, भुक्ति को ही प्रोविंसेज आज कहते हैं। प्रोविंसेज मतलब बड़ा राज क्षेत्र, है ना, राजा का वंश का, राजा के एरिया का कोई एक टुकड़ा बड़ा सा, उसको हम क्या कहते थे, कई टुकड़ों में, कई भुक्ति में राजा का सारा जो राज क्षेत्र था ना, भुक्ति में बटा हुआ था। तो भुक्ति को क्या कहते हैं, प्रोविंसेज, यानी प्रोविंसेज में पूरा साम्राज्य डायनेस्टी था वो प्रोविंसेज में, पहला डिवीजन क्या हुआ, प्रोविंसेज में बटा हुआ था, ठीक है। Provinces which is in turn of were divided into, और, और प्रोविंसेज के भीतर भी डिवीजन किया हुआ था, वो मंडल या विषय में मंडल या विषय कहते हैं, तो मंडल, उसका मंडल बना हुआ था, यानी एक प्रोविंस में कई मंडल या कई विषय थे, ठीक है, समझ में आ रही बात। यानी राज्य का पूरा डायनेस्टी, पूरा राष्ट्रकूट वंश अगर देख लें तो उसमें क्या था, कई भुक्ति थे, भुक्ति के भीतर क्या था, कई विषय या मंडल था, ठीक है, समझ में आ रही बात यहां तक, है ना। और प्रोविंशियल गवर्नर वाज कॉल्ड, और जो प्रोविंसी का जो हेड होता था ना उसको उपारिका बोला जाता था। उपारिका कौन होता था, जो प्रोविंसी जितना बटा हुआ है ना उसका क्या होता था, हेड जो होता था उसको क्या बोलते थे, उपारिका बोलते थे। यानी उपारिका भुक्ति का है ना, प्रोविंसेस का हेड होता था। समझ में आ रही बात? मैं फिर से रिपीट कर देता हूं, भुक्ति का हेड कौन होता था, तो उपारिका होता था, है ना। अब उसी तरह से क्या हुआ, उसके नीचे क्या होगा, तो उसके नीचे विषय होगा या मंडल होगा। तो विषय और मंडल का हेड क्या कहलाता था, विषयपति कहलाता था, विषयपति, है ना। तो दो पोस्ट और दो एरिया आपने देखा, एक एरिया क्या देखा आपने, भुक्ति, भुक्ति का हेड कौन हुआ, तो भुक्ति का हेड क्या हुआ, उपारिका। और मंडल, मंडल या विषय, विषय का हेड कौन हो गया, तो विषय, विषयपति। तो इस तरह से दो डिवीजन, एक बड़ा डिवीजन, उसके भीतर फिर डिवीजन, ठीक है। नेक्स्ट, उपारिका एंड विषयपति रिक्वायर्ड टू कलेक्ट। अब इस दोनों विषयपति को और उपारिका का काम क्या था, तो इसको collection करना था। रिक्वायर्ड टू कलेक्ट जो टैक्स होता था ना, required to collect the land revenue, revenue को कलेक्ट करने का काम इसका था। रेवेन्यू मतलब जो धन आएगा ना, खेतीबाड़ी से जो उपजेगा, सोना चांदी लोहार बढ़ी जो काम करेगा, सबसे जो धन अर्जित होगा, और धन को कलेक्ट करना किसका काम था, भुक्ति और भुक्ति यानी उपारिका को और विषयपति को। भुक्ति में जाता था और कहाँ जाता था, विषय में जाता था, यानी विषय यानी मंडल में जाता था, और ये लोग कलेक्ट करते थे। And administration, law and administration उस एरिया का कौन चलाएगा, तो यही कौन बनाएगा, उपारिका, और कौन करेगा, दूसरा विषयपति। विषयपति लॉ एंड एडमिनिस्ट्रेशन भी देखेगा। क्या क्या दो काम इसका दे दिया गया ना, समझ में आ रही बात, दो काम दे दिया गया, लॉ एंड ऑर्डर यानी कानून, नियम कानून कौन देखेगा, तो यही भुक्ति और विषयपति, और टैक्स कौन वसूल लेगा, तो यही भुक्ति और विषयपति, ठीक है, समझ में आ रहा है बात, यहां तक समझ में आया? ओके नेक्स्ट, अब आगे की बात करते हैं, है ना। और ये इसका इनका क्षेत्र बनता है, जुरिडिक्शन मतलब होता है इनका क्षेत्र, हर हर भुक्ति का अल, अपना अलग क्षेत्र है, हर विषयपति का अपना अलग क्षेत्र, तो अपने क्षेत्र में काम करता था। ऐसा नहीं कि ये भुक्ति वाला उस भुक्ति में चला गया टैक्स वसूलने, ओ वाला इसमें आ गया, ए वाला बी में, बी वाला सी में, ऐसा नहीं होता था। सबका ए वाला ए में काम करेगा, उसके अंदर जो विषयपति है वो सारे काम करेगा, उसका जो क्षेत्र होगा विषयपति का वो करेगा। इस तरह से पूरे व्यवस्था थी। ऐसा नहीं होगा कि दिल्ली का, दिल्ली में अगर बात करें डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट की, तो उत्तम नगर का भी डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, जनकपुरी का डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट दोनों मिल करके काम करेगा, ऐसा नहीं होता था, ठीक है। चलो ठीक है। The smaller chieftain named, और छोटा इससे नीचे भी क्या होता था, चीफ टेंट होता था, जिसका नाम होता था क्या, जिसका नाम था सामंत, सामंत या भोगपति, भोगपति, सामंत और भोगपति। भोगपति सामंत क्या आता था, तो उसके नीचे होता था, यानी विषयपति के नीचे कौन होता था, भोगपति या सामंत, जिसको सामंत कहते थे, सामंत या भोगपति, है ना। तो सामंतपति looked into affair of the village, और इसका काम क्या था, सामंत क्या करेगा, नीचे और नीचे, यानी कि पहले भुक्ति, भुक्ति के बाद विषय, विषय के बाद नीचे आ गया विलेज, विलेज यानी विलेज का अफेयर कौन देखेगा, तो सामंत या भोगपति उसी को कहते थे, सामंत या भोगपति। तीनों डायनेस्टी में ये नाम पड़ा था सामंत या भोग भोगपति, किसको, जो विलेज के अफेयर्स को देखता था। समझ में आ रहा है बात? तो इस तरह से डिवीजन था, पूरा वर्क का डिवीजन था। And the Rashtrakuta kingdom the directly administration to the regions of divided into, है ना, विषय, विषय, है ना। और जो किंगडम होता था, राजा होता था ना, डिस्ट्रिक्ट से सीधा बात करता था, है ना। विषय वाज डिवाइडेड इनटू भुक्ति, और विषय जो होता था रा, राष्ट्रकूट में विषय होता था, विषय में भुक्ति होता था, है ना। राष्ट्रकूट वाले में क्या होता था, पहला विषय, विषय में भुक्ति होता था, ठीक है, विषय में भुक्ति, which is probably meant by group of village. यहाँ पर भुक्ति जो कहा गया ना राष्ट्रकूट में, राष्ट्रकूट में विलेज को भुक्ति, विलेज का जो ऊपर होता था ना उसको भुक्तिज कहा जाता था, इनटू भुक्तिज, ठीक है। आगे की बात कर लें, the division were made in order to realise the, मतलब वही मैंने बताया है कि, कि रेवेन्यू कलेक्ट करना, और क्या काम होता था, pay the attention towards the better maintenance of the law and order, है ना। दो ही काम इसका होता था इन लोगों का कि टैक्स वसूलो और लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करके रखो। लॉ एंड ऑर्डर और टैक्स, ये दो मुद्दा होता था तीनों साम्राज्य में, यही मुद्दा होता था। समझ में आ रही बात, समझ में आया? चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट। अब आगे बात करते हैं, ठीक है। द स्मॉलर यूनिट, जब हमने बात किया सबसे स्मॉलर क्या हो जाएगा, विलेज। विलेज में गांव, गांव से छोटा क्या होता है, गांव से छोटा तो मोहल्ला हो जाता है, है ना। गांव में एक सेक्शन होता है मोहल्ला, तो उतना नीचे तक नहीं जाना है, गांव ही मैनेज होता था, ठीक है। तो विलेज स्मॉलेस्ट यूनिट होता था। The affairs of the village कहाँ जाता था, which includes the collection of the revenue. अब गांव में तो फसल उगेगा ना, गांव में लुहार काम करेगा ना, गांव में सुनार काम करेगा ना, तो ये सब काम करता था। तो काम करेगा तो वो जमीन उसको दिया जाता था ना, जमीन तो राजा का उसारा था, तो उस समय जमीन क्या किया जाता था कि दिया जाता था कि चलो इस एरिया में तुम काम करो और तुमको क्या किया जाएगा, तो फसल उगेगा तो इतना परसेंट हमको देना, इतना परसेंट तुम लेना, ऐसे होता था। तो उसका रोजगार चलता था। कहीं पर अन्याय भी होता था, है ना, कहीं कहीं पर सिस्टम फेल भी होता था, जहाँ वहाँ पर बहुत तरह के आतंक भी होते थे। तो इस तरह का व्यवस्था था, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें होती थी। तो रेवेन्यू और एडमिनिस्ट्रेशन सारा राजा देखता था, लॉ एंड ऑर्डर देखता था, है ना।
ये तो इस तरह से, तो इसके लेकर जो collection होता था, जो पैसे राजा के पास कैसे जाएगा, रेवेन्यू कैसे जाएगा, अनाज कैसे जाएगा राजा के पास दरबार में, तो वो क्या करता था, तो ये सारे विलेज वाले कलेक्ट collection करते थे। कलेक्ट करके किसको देते थे, तो विलेज का हेडमैन यानी मुखिया जिसको कहते हैं ना आज, मुखिया, हेडमैन किसको कहते हैं, मुखिया। तो गांव का, गांव का, हर गांव का क्या होता था, एक मुखिया होता था, हेडमैन होता था। हेडमैन मतलब मुखिया, ठीक है। तो एक मुखिया होता था, है ना। मुखिया को, मुखिया किससे बात करेगा, मुखिया हर के दरवाजे पर नहीं जाता था। मुखिया क्या करता था, एक ग्राम महाजन, एक वो क्या करता था, ग्राम में एक को महाजन बना लेता था, है ना। ये टर्म अभी भी यूज होता है, महाजन, व्यापारी लोग यूज करते हैं, महाजन आए हैं, है ना। तो महाजन का मतलब होता है कि एक ऐसा व्यक्ति जो आकर के दरवाजे पर से पैसा मांगेगा, है ना। तो पैसा मांगने वालों को महाजन आज भी लोग बोलता है, है ना। तो एक महाजन कहाँ जाते थे, तो हर घर में जाते थे। और महाजन क्या करते थे, कहते थे भैया राजा का आदेश है, आज जो फसल हुई है उसका आप जो लगान है वो जमा करो, है ना। तो लगान टैक्स को बोलते थे, लगान जमा करो। अगर लगान नहीं दिया तो फिर राजा का आदेश जो आता था वैसा उसके साथ व्यवहार होता था। तो एक क्या करते थे, जितने भी महाजन होते थे वो क्या करते थे, वो हर घर में जाते थे। और ये महाजन किसको देते थे, मुखिया को बताते थे लाके कि हाँ मुखिया जी आज फल सब ग्रामवासियों का नाम लेकर के इसके इसके यहाँ से इतने इतने collection आए, इतने इतने लगान आए हैं, और इसने नहीं दिया, उसने नहीं दिया, पूरा लिस्ट उसका अकाउंट मेंटेन होकर के रखता था किसने क्या जमा किया, ठीक है। समझ में आ रहा है बात। तो इसको है ना, ग्राम महा महात्रा भी बोलते थे, महाजन को ग्राम महात्रा महात्रा भी बोलते थे, है ना। तो राष्ट्रकूट किंग, राष्ट्रकूट किंग ऐसे कहते थे। देयर वर हेरिडिटरी, और ये सारे चीज क्या होते थे, सारे महाजन या फिर हेडमैन, मुखिया, ये सब का सिस्टम क्या था, सिस्टम एक ही था। सब ऐसे नहीं कोई भी महाजन बन जाएगा, ऐसे नहीं कोई भी मुखिया बन जाएगा, ऐसे नहीं कोई भी विषयपति बन जाएगा, ऐसे नहीं कि कोई भी मंत्री बन जाएगा। सबका क्या था, सबका एक ही सिस्टम था कि इसका बेटा, अगर आप कोई राम प्रसाद है तो राम प्रसाद का बेटा श्याम प्रसाद ही क्या बनेगा, हेडमैन बनेगा। महाजन कौन बनेगा, तो अर्जुन सिंह का बेटा विनोद सिंह ही बनेगा, जो कि बनेगा क्या, तो ये हेडमैन बनेगा, है ना। तो इसी तरह से पूरा हेरिडेटरी होता था, ठीक है। ऑफिसर्स कॉल्ड, और ये जो ऑफिसर्स होते थे इसको नदगब, नदगब अंडस बोलते थे। ऑफिसर्स को क्या बोलते थे, नदगब अंडस बोलते थे, या देगा दे, देशा ग्रामा कुर्ता बोलते थे, कुत, कुत, कुताज बोलते थे, देसा गमा कुताज, है ना, ये सबको बोलते थे। ऑफिस ऑफिसर्स जो आते थे collection वगैरह करते थे ना, तो ये सब नाम होता था, ठीक है। ये नाम लिख लीजिए, है ना। आगे की बात करते हैं, अगला बात करते हैं।
ठीक है, तो अब हमने चर्चा कर दी कि इस तरह से क्या था, पूरा सिस्टम ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन था। ठीक है, इस तरह से चलता था। अब कुछ चर्चा करेंगे हम आगे, चर्चा आज नहीं करेंगे चौहान के बारे में कि चौहान क्लैन कैसे आया, परमार क्लैन कैसे आया, एक क्लैन कैसे आया। अगले वीडियो में फिर हम आपसे मिलेंगे और उस पर फिर से एक चर्चा करेंगे कि कैसे कैसे एक क्लैन यानी कुछ और धीरे धीरे आज का वीडियो अगला अगला वीडियो में क्या होगा, पूरा का पूरा आपको ये जो डायनेस्टी है, जो मतलब कि rajput period है, उसकी चर्चा हम कर देंगे। ठीक है, और इसके बाद हमारा इस सेक्शन से सीरीज ऑफ क्वेश्चन जाएगा, जितने भी क्वेश्चन होते हैं। आज मैं ये जो मैं सीरीज बना रहा हूँ, पहले मैं कर रहा हूँ पूरे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, जितने भी ऑब्जेक्टिव कंपटीशन में जितने भी ऑब्जेक्टिव्स आएंगे सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का collection करके, उसको कलेक्ट करके, उसका सही ऑप्शन बता करके आपको पूरी अच्छी तैयारी करा देना। ये आपको upsc पीटी में भी ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं, तो upsc पीटी लेवल तक का मैंने collection करूंगा और हर विषय का, तीनों विषय जो मैंने लिया है तीनों विषय का बारी बारी से करता जाऊंगा। ठीक है, तो अब मैं शुरू करूंगा अगला वीडियो, थोड़ी देर के बाद मैं शुरू करूंगा, अगला वीडियो फिर से आएगा मेरा, और उसके बाद कीप वॉचिंग, देखते रहिए, उसमें से collection करिए, नोट्स बनाइए, आगे तैयारी कीजिए, है ना, आगे क्वेश्चन कलेक्ट कीजिए, उसका सॉल्यूशन देखिए, उसको ध्यान से पढ़िए, लोकेट कीजिए मैप वगैरह से कहाँ क्या हो रहा था, है ना। ये अच्छा तरीका है पढ़ने का, collection करते करते आपको भी नॉलेज हो जाएगा। ठीक है स्टूडेंट, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you very much.